हेलो एवरीवन, आज हम लोग सॉल्व करेंगे chapter three linear equation in two variable की exercise 3F। और ये जो exercise 3F है ना, इसमें वो सभी क्वेश्चन है जो हम लोगों ने एक्सरसाइज 3 ए बी सी डी ई में पढ़े हैं ना, वो सभी क्वेश्चन इस एक्सरसाइज में है। मतलब इसमें कुछ खास नहीं है, नया नहीं है, बस वही सब है जो कि हम लोगों ने पढ़ रखा है। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है write the number of solution, ठीक है, number of solution of the following pair of linear equation. अब देखो नंबर ऑफ सोल्यूशन ये पूछ रहा है, तो ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है, जो इक्वेशन दी गई है हमारे पास, ये कौन सी नंबर ऑफ सोल्यूशन है? जैसे कि हमारे पास होता है infinite number of solution, no solution होता है और मैनी सोल्यूशन होता है। इनमें से ये कौन सी हमें ये बताना है। अगर आपको इन तीनों की कंडीशन पता है तो आप इजीली कर लोगे, अगर नहीं पता तो कोई बात नहीं, अभी इसको हम लोग सॉल्व करेंगे बहुत ही अच्छे से, ठीक है। तो हम लोग आते हैं इसके सोल्यूशन पे। अब यहाँ पर देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमें दो इक्वेशन दी गई हैं, ठीक है, पहली ये और दूसरी हमारे पास ये है। अब दूसरी वाली इक्वेशन को ध्यान से देखो तो ये लिखा है two x plus four y equals to sixteen है, मतलब कि सिक्सटीन हमारा यहाँ पर है ना, तो इसको हम लोग पहले बनाएंगे स्टैंडर्ड फॉर्म में। कैसे करेंगे इसको देखते हैं। यहाँ पर जो पहली इक्वेशन है वो है हमारे पास एक्स प्लस टू वाई और यहाँ पर है minus eight equals to zero है, और दूसरी इक्वेशन है ये हमारे पास टू एक्स है और यहाँ पर है प्लस फोर वाई और यहाँ पर देखो सिक्सटीन प्लस का इधर आ जाएगा माइनस का सिक्सटीन हो जाएगा, इक्वल्स टू हो जाएगा यहाँ पर हमारे पास जीरो। इतनी बात क्लियर है। अब यहाँ पर हमसे क्वेश्चन ने पूछा था कि ये बताओ ये नंबर ऑफ सोल्यूशन, मतलब ये कौन सा नंबर ऑफ सोल्यूशन है, स्टैंडर्ड है, sorry infinite number of solution है, यूनिक है या फिर नो सोल्यूशन है। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले ए वन ए टू को फाइंड करना पड़ेगा। तो ए वन जो होगा यहाँ पर हमारा एक्स का कोफिशिएंट जो कि वन है, जब भी कुछ ना दिखे तो वहां पर वन ले लिया जाता है। और यहाँ पर बी वन हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास टू, और यहाँ पर सी वन हो जाएगा हमारे पास माइनस एट। क्लियर है, ऐसे हम लोग करते हैं। अगर आपने एक्सरसाइज थ्री ए या थ्री बी को किया है तो उसमें इसी तरह के सारे क्वेश्चन है। अब इसी तरह हम लोग ए टू को करेंगे तो ए टू जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे पास टू, और यहाँ पर हो जाएगा, अ, बी टू, ये हो जाएगा हमारे पास माइनस नहीं, यहाँ पर प्लस का फोर, और यहाँ पर सी टू हो जाएगा माइनस का सिक्सटीन। क्लियर इतनी बात। अब A one upon A two हमारा क्या हो जाएगा, A one upon A two कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास वन बाई टू, और यहाँ पर बी वन अपॉन हम बी टू करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास टू बाई फोर। इसको हम लोग कैंसिल कर सकते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास वन बाई टू, और इसी तरह सी वन अपॉन हम सी टू को कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास माइनस एट और यहाँ पर है माइनस सिक्सटीन, तो ये कैंसिल होगा तो ये आ जाएगा हमारे पास वन बाई टू। अब ध्यान से देखो यहाँ पर सारे one by two one by two हमारे आ रहे हैं। जब भी हमारे एक जैसे आते थे तो हम लोग उस केस में क्या बोलते थे, हम लोग बोलते थे it's has infinite many solution, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया कि हमारे पास जो ए वन है और जो ए टू है वो बराबर हो जाएगा किसका, B one upon B two के। चाहो तो यहाँ पर चेक कर लो, C one upon C two के, ये तीनों हमारे आपस में इक्वल है और यही हमारी कंडीशन होती है किसकी, इन्फिनाइट नंबर ऑफ सोल्यूशन की। तो यहाँ पर बस सिंपल से यही लिखेंगे, it has, it has इन्फिनाइट। क्लियर हो गई इतनी बात, बस इतना ही था क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में। ओके, अब देखो जैसे हमने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट किया है, अब इसी तरह हम लोग क्वेश्चन नंबर टू में आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है find the value of k। अब हमें के की वैल्यू निकालनी, किससे निकालनी, ये जो हमें इक्वेशन दिए गए ना, इस इक्वेशन से। अब यहाँ कह रहा है for which the following pair of linear equation has infinity many solution. ठीक है, बहुत सिंपल है, जैसे इस तरह के क्वेश्चन हम लोगों ने पिछली कुछ एक्सरसाइज में बहुत बार किए हुए, बिल्कुल वैसे ही करना है। तो यहाँ पर बात क्वेश्चन ने क्या कहा है कि हमें के की वैल्यू निकालनी है। अब कैसे निकालेंगे अभी हम आपको सॉल्व करके बताते हैं। अब यहाँ पर देखो जो हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू है, इसमें हमें दो इक्वेशन ये दो दी गई हैं और बोला गया है कि ये हमारे पास क्या है, इन्फिनाइट मैनी सोल्यूशन है। तो इन्फिनाइट मैनी सोल्यूशन वाली कंडीशन हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर देखो ए वन ए टू क्या है, इसको देख लो। ए वन हमारा क्या होगा, एक्स का कोफिशिएंट, पहली वाली इक्वेशन का जो एक्स है ना, इसका कोफिशिएंट ए वन है, तो ये हो जाएगा हमारे पास टू, और यहाँ पर बी टू हो जाएगा हमारे पास थ्री, और देखो ये सेवन है ना, इसको चाहो तो इधर लेके कर लो या फिर इसको ऐसे ही रहने दो, तो ये हो जाएगा हमारे पास सी, सॉरी ये बी वन हो जाएगा, ये हो जाएगा सी वन, ये हो जाएगा हमारे पास सेवन। ठीक है, अब देखो ये आ गया हमारे पास सेवन। अब इसी तरह हम लोग ए टू निकालेंगे, तो ए टू आएगी हमारी दूसरी वाली इक्वेशन से। अब इसमें हमारे पास क्या है, के माइनस वन है, तो यहाँ पर हमने लिखा के, यहाँ पर हो गया माइनस, ये हो गया वन, ए टू। अब ये हो गया हमारे पास बी टू जो कि हमारे पास के, ये हो गया प्लस, ये हो गया टू, और यहाँ पर हो गया हमारे पास सी टू जो कि हो गया हमारे पास थ्री के। ठीक है, ये देखो सेम है। अगर इसको भी स्टैंडर्ड फॉर्म में बदल देते तो यहाँ पर क्या होता, सेवन इधर चला जाता, माइनस सेवन आ जाता, और यहाँ पर थ्री के है इधर चला जाता तो माइनस थ्री के हो जाता। फिर से इसे डिवाइड करते तो ये कैंसिल होता है ना, यही तो माइनस माइनस हट जाता। तो हमने डायरेक्ट क्या किया हुआ है कि इसको यहाँ नहीं भेजा हुआ है, यहाँ पर ही कर दिया। अगर इनमें से कोई भी इस तरफ होता तो हम ये ज़रूर करते, अगर दोनों ही इस तरफ है तो करने कोई ज़रूरत नहीं, ऐसे भी हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखो यहाँ पर क्वेश्चन ने बात की थी इन्फिनाइट मैनी सोल्यूशन की। इन्फिनाइट मैनी सोल्यूशन की कंडीशन क्या होती, ये होती A one upon A two. जैसे हमने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट किया था ना, उसमें बिल्कुल ऐसा ही किया था, वही यही है। ठीक है, B one upon B two और ये हो गया C one upon C two. यहाँ तक हम लोगों ने पिछले वाले क्वेश्चन में किया था। अब देखो A one upon A one, A one upon A two की जो वैल्यू है ना वो हम लोग पुट कर देंगे। ये है हमारे पास टू, डिवाइड में आ जाएगा के माइनस वन इक्वल्स टू हो जाएगा बी वन हमारे पास थ्री है और यहाँ पर बी टू हमारे पास है के प्लस टू है। क्लियर है। और यहाँ पर देखो सेवन हो गया और यहाँ पर हो गया हमारे पास थ्री के हो गया। क्लियर है। अब हमें के की वैल्यू फाइंड करनी है ना, और उससे पहले एक चीज़ ध्यान से देखो, यहाँ पर ये two k minus one equals to three k plus two ये आपस में इक्वल है और ये भी हमारे आपस में इक्वल है। क्यों इक्वल है? क्योंकि यहाँ पर देखो इक्वल्स टू लगा हुआ है, ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, मतलब ये सभी एक दूसरे के इक्वल हैं।
समझ गए इतनी बात। अब इसको हम लोग कैसे करेंगे, यहाँ पर हम लोग करने जा रहे हैं क्रॉस मल्टीप्लाई। हमें k की वैल्यू चाहिए ना, तो हम लोग सिंपल सा इसका कर देंगे क्रॉस मल्टीप्लाई। कैसे, यहाँ पे लिखा हमने टू और यहाँ कर दिया हमने k माइनस वन कर दिया, ठीक है, इक्वल्स टू कर दिया हमने, इसको ले लिया, यहाँ लिखा है सेवन और यहाँ पर हो जाएगा थ्री, ये हो गया हमारे पास k, ठीक है। अब यहाँ पर देखो थ्री हमारा यहाँ पर है, इधर हो जाएगा तो क्रॉस मल्टीप्लाई होने वाला है, इधर चला जाएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास, यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा टू इंटू हो जाएगा थ्री के, और सेम चीज़ यहाँ पर हो जाएगा, ये यहाँ पर है सेवन, ये देखो यहाँ पर है डिवाइड में, इधर चला जाएगा मल्टीप्लाई में, तो ये हो जाएगा के, यहाँ पर माइनस हो जाएगा वन, क्लियर है। अब यहाँ पर इसका करो मल्टीप्लाई, थ्री टू ज़ा सिक्स के हो गया, और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास सेवन के, और यहाँ पर हो गया हमारे पास माइनस सेवन, समझ गए। अब हमें क्या करना है कि यहाँ पर देखो सेवन के प्लस का इधर आ जाएगा माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ हो गया सिक्स के माइनस हो गया यहाँ पर सेवन के, और यहाँ पर हो गया इक्वल्स टू माइनस सेवन, ठीक है। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस का के, और यहाँ पर देखो पहले से माइनस सेवन है तो माइनस से माइनस कैंसिल, तो के की वैल्यू हमें क्या मिल गई, सेवन मिल गई। हमें क्या फाइंड करना था, हमें फाइंड करना था के की वैल्यू, और यही हो गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू का हमारा सोल्यूशन, ठीक है। कितना इजी था, कुछ नहीं करना पड़ा, बस कंडीशन में रख दिया और हमने सॉल्व कर दिया। अगर क्या करते हैं कि अगर इन दोनों को लेते तो भी के की वैल्यू वही आ जाती, और इन दोनों को लेके करोगे तो भी वही वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। हमने वो लिया जिससे हमारा इजी हो जाएगा कैलकुलेशन, इसलिए हमने इन दोनों के ले लिया, तो हो गया हमारे पास k की वैल्यू सेवन। तो क्वेश्चन टू कंप्लीट। अब करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री को। Question three, for what value of k does the following pair of linear equation has infinite many solution. अब देखो फिर से हमारे पास दो इक्वेशन दे दी गई, अब हमें क्या करना है, इसमें फिर से k की वैल्यू फाइंड करनी है, जैसे हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर टू में फाइंड किया, बिल्कुल सेम वैसा ही करना है। तो देखो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसमें a one, a two, b one, b two लिख लेंगे, फिर सी वन, सी टू, और फिर हम लोग क्या करेंगे, जो फिर इन्फिनाइट की हमारी कंडीशन होती है ना, उस कंडीशन में सारी वैल्यू को पुट कर देंगे और आ जाएगा हमारा आंसर। ऐसे ही किया था हमने क्वेश्चन नंबर टू में, और ऐसे ही हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री में, ठीक है। तो देखो यहाँ पर है हमारे पास सोल्यूशन, और यहाँ पर देखो कि जो ए वन है हमारे पास वो क्या है, ए वन, ए वन है हमारे पास टेन, और ये जो बी वन है वो है हमारे पास फाइव, और जो हमारे पास सी वन है वो है हमारे पास माइनस, यहाँ पर हो जाएगा के, ये हो जाएगा माइनस, ये हो गया हमारे पास फाइव, क्लियर है, ये हो गया सी वन। अब बात कर लेते हैं हम लोग ए टू की। ए टू हमारे पास हो जाएगा यहाँ पर ट्वेंटी, ठीक है, और यहाँ पर हो जाएगा बी टू हमारे पास टेन, और जो यहाँ पर सी टू दिख रहा है ये हो जाएगा हमारे पास माइनस के। क्लियर हो गई इतनी बात। अब हमें क्या करना है, अब हमें सिंपल सा कंडीशन लिखनी, कौन सी, जो भी हमारी इन्फिनाइट की होती है, इन्फिनाइट मैनी सोल्यूशन की, तो वो लिखेंगे। वो होती है हमारी A one upon A two equals to होती है B one upon B two, और फिर होगी यहाँ पर C one upon C two, ये होती है, ठीक है। अब देखो A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two क्या है, इसको यहाँ पर पुट करते हैं तो ये हो जाएगा टेन बाई ट्वेंटी और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास फाइव बाई टेन और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास माइनस के माइनस फाइव, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा माइनस के। सबसे पहले यहाँ पर माइनस है, ये माइनस है, हटा दो, ये बचा। अब देखो ये जो इक्वेशन दिख रही, ध्यान से देखो, ये ये तीनों आपस में इक्वल दिख रही, टेन बाई ट्वेंटी इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, मतलब ये तीनों आपस में इक्वल है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब हमें के की वैल्यू निकालनी है ना, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सिंपल सा यहाँ पर हम लोग ले लेंगे टेन बाई ट्वेंटी, ठीक है, यहाँ ले लिया हमने टेन बाई ट्वेंटी कर दिया, और यहाँ पर हमने ले लिया है k minus five, k minus five, और यहाँ पर कर दिया हमने के। इसको हम लोग अभी सॉल्व कर सकते हैं, देखो कैसे, ये जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, वन बाई टू आ गया हमारे पास, वन बाई टू कर दिया, ईजी हो गया, ठीक है। अब यहाँ कर दिया के माइनस फाइव बाई यहाँ पर हो गया के, क्लियर हो गया। अब देखो यहाँ पर के हमारा डिवाइड में इधर चला जाएगा मल्टीप्लाई में, यहाँ पर के आ गया, टू हमारा डिवाइड में इधर चला जाएगा मल्टीप्लाई में हो गया, तो ये हो जाएगा टू के माइनस फाइव, और यहाँ पर हम लोग इसको जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ आएगा टू के और माइनस हो जाएगा हमारे पास फाइव टू ज़ा टेन, ठीक है, यहाँ पर हो गया के। अब देखो ये जो टू के है ना, ये हमारा प्लस का, इधर आ जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ पर आएगा के माइनस टू के और इक्वल्स टू हो गया माइनस टेन। अब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास माइनस का के और यहाँ पर आ जाएगा माइनस का टेन, ठीक है, माइनस से माइनस कैंसिल, और के हमें कितना मिल गया, के मिल गया हमारे पास टेन, ठीक है। तो यही हो गया क्वेश्चन नंबर थ्री का हमारा आंसर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें के की वैल्यू निकालनी थी, तो कोई के की वैल्यू हमने निकाल ली। क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ कह रहा है for what value of k will the following pair of linear equation has no solution. अब यहाँ पर के की वैल्यू हमसे पूछी गई है और यहाँ पर कहा गया है नो सोल्यूशन। नो सोल्यूशन की बात की गई है तो भैया यहाँ पर हम लोग कंडीशन लगाएंगे नो सोल्यूशन की। जैसे क्वेश्चन नंबर थ्री और टू में हम लोगों ने कंडीशन कौन सी लगाई थी, हमने लगाई थी many solution, infinite many solution की। अब वैसे क्वेश्चन नंबर फोर में हम लोग कंडीशन लगाएंगे नो सोल्यूशन की, और करने का जो प्रोसेस है वो बिल्कुल क्वेश्चन नंबर टू और थ्री की तरह ही है, ठीक है। नो सोल्यूशन की आपको कंडीशन आना बहुत ज़रूरी है अगर आप इसको सॉल्व करना चाहते हैं तो। तो देखो यहाँ पर हम लोग आते हैं अपने सोल्यूशन पे, तो क्वेश्चन नंबर फोर है और यहाँ पर हमारे पास ये दो कंडीशन दे दी गई। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे A one A two B one B two, ठीक है। तो ए वन हमारा क्या हो जाएगा, ये एक्स का कोफिशिएंट जो कि हमारे पास टू है, और जो बी टू है ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास थ्री, और यहाँ पर जो सी टू है वो हो जाएगा हमारे पास नाइन। क्लियर है। अब देखो यहाँ पर जो हमारे पास है ए टू, यहाँ पर ए सॉरी यहाँ पर बी वन होगा, ये हमारा सी वन होगा, ठीक है। अब जो ए टू है वो हमारे पास है सिक्स, और यहाँ पर है हमारे पास बी टू, वो है हमारे पास के माइनस टू।
और यहाँ पर हमारे पास सी टू है, वो है हमारे पास थ्री के, ये हो जाएगा माइनस टू। क्लियर इतनी बात, ये हमारे पास है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ने बोला था हमारे पास क्या, नो सोल्यूशन, तो यहाँ पर नो सोल्यूशन की कंडीशन क्या होती है वो हम लोग यहाँ पर अप्लाई कर देंगे और हमारा आंसर यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग नो सोल्यूशन की कंडीशन लिखते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा ए वन अपॉन होगा ए टू, ये होगा equals to B one upon B two, B two हो जाएगा, और यहाँ पर हो जाएगा हमारा C one upon C two. ये तो हो गई हमारी इन्फिनाइट मैनी सोल्यूशन कंडीशन। अगर हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं नॉट इक्वल्स टू, तो ये बन जाता है हमारा नो सोल्यूशन की कंडीशन। क्लियर है? बहुत ही माइनर सा डिफरेंस होता है not equals to equal to का, बस और कुछ भी नहीं है। अब देखो यहाँ पर ये बताना चाह रहा है कि ये दोनों आपस में इक्वल हैं, मगर ये किसी के इक्वल नहीं होगा, ना इसके ना ही इसके। इतनी बात क्लियर है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले ए वन जो लिखा है वो है टू, यहाँ पर लिख दिया हमने, ए टू है हमारे पास six, equals to B one हमारे पास थ्री, और यहाँ पर बी टू है के माइनस टू है, ठीक है, इक्वल्स टू यहाँ पर नाइन हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा थ्री के माइनस टू हो जाएगा। क्लियर इतनी बात। अब हमें क्या करना है, के की वैल्यू चाहिए ना, और ये हमारा नॉट इक्वल्स टू है, इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। हम लोग ले लेते हैं ये दोनों इक्वेशन, मतलब ये दोनों ले लेते हैं। ये टू बाई सिक्स हो गया, इक्वल्स टू हमने यहाँ पर लिख दिया है थ्री, और ये हो जाएगा के माइनस टू, ठीक है। अब देखो ये हमारा के माइनस टू किस में है, के माइनस टू हमारा जो है वो है हमारा डिवाइड में, इक्वल के इस साइड चला जाएगा तो हो जाएगा मल्टीप्लाई में, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टू, ये हो जाएगा के, ये हो जाएगा माइनस, ये हो गया हमारे पास टू, इक्वल्स टू हो जाएगा सिक्स थ्री से क्या हो जाएगा एटीन हो जाएगा। अब यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास टू के और यहाँ पर हो जाएगा फोर, इक्वल्स टू हो जाएगा हमारे पास एटीन, और यहाँ पर आ जाएगा टू के, फोर हमारा माइनस का है उधर चला जाएगा प्लस का, तो ये हो जाएगा एटीन माइनस यहाँ पर हो जाएगा प्लस फोर, तो आ जाएगा हमारे पास कितना, ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी टू, कितना आ जाएगा ट्वेंटी टू आ जाएगा। अब यहाँ पर देखो के के साथ टू है हमारा मल्टीप्लाई, इक्वल के साइड चला जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो ट्वेंटी टू और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टू, इसको सॉल्व करेंगे तो हमें कितना मिलेगा इलेवन, और इलेवन क्या आ गया, इलेवन आ गया हमारे पास इस क्वेश्चन का हमारा आंसर, ठीक है। तो k इक्वल्स टू हो गया हमारे पास इलेवन। बस हमें यही करना था, कितना सिंपल है, बस कंडीशन लगानी है और हमारा आंसर खुद अपने आप आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 11 हो गया हमारे पास, सॉरी क्वेश्चन नंबर 4 हो गया। अब इसी तरह करेंगे क्वेश्चन नंबर हम लोग 5 को। अब क्वेश्चन नंबर 5 भी हमारा क्वेश्चन नंबर 1 की तरह ही है। यहाँ पर पूछा है write the number of solution. अब नंबर ऑफ सोल्यूशन हमें यहाँ पर लिख के बताना है। आगे कह रहा है of the following pair of linear equation. ये जो हमारे पास लीनियर इक्वेशन दी गई है ना, इसका हमें क्या करना है, नंबर ऑफ सोल्यूशन बताना। बहुत ईजी क्वेश्चन है। तो देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 5 है ना, इसमें हमें क्या करना है, पहले तो ए वन ए टू लिखना है, फिर हमें इसे कंपेयर करना है, देखना है कि ये हमारा कौन सा कंडीशन बनता है, मतलब यूनिक सोल्यूशन वाला ये हमारे पास बनता है कि इन्फिनाइट मैनी सोल्यूशन या फिर नो सोल्यूशन का। बस हमें यही बताना है क्वेश्चन नंबर 5 में, ठीक है। तो देखो यहाँ पर सोल्यूशन पे आते हैं।
और यहाँ पर जो हमारा ए वन हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे पास वन, और यहाँ पर जो ए टू हो जाएगा, सॉरी यहाँ पर हो जाएगा बी टू, ये हो जाएगा हमारे पास थ्री, और यहाँ पर सी टू जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे पास माइनस फोर। क्लियर हो गया। अब हमें क्या करना है, ओके ये हो जाएगा सी वन और यहाँ पर हो जाएगा बी वन, ये तो हर बार हो रहा है। चलो ये बी वन और ये सी वन। अब यहाँ पर करेंगे ए टू जो कि हमारे पास है टू, और यहाँ पर हो जाएगा बी टू जो कि हमारे पास है सिक्स, और यहाँ पर हो जाएगा सी टू और ये है हमारे पास माइनस सेवन। क्लियर है। अब देखो इसको हम लोग सिंपल ऐसे लिख लेते हैं, पहले A one upon A two के फॉर्म में इक्वल्स टू हो जाएगा वन बाई टू, और ये हो जाएगा हमारे पास बी, ओके इसको हटाते हैं अभी, यहाँ पे लिखा B one upon B two के फॉर्म में, ये हो जाएगा हमारे पास थ्री बाई सिक्स, ठीक है। और यहाँ पर आ जाएंगे, ये हो जाएगा C one upon C two के फॉर्म में जो कि हो जाएगा माइनस फोर, और यहाँ पर हो जाएगा माइनस सेवन। देखो जब भी हमेशा इस तरह से क्वेश्चन पूछे write the number of solution, ठीक है, तो हमेशा ये करना, ठीक है, यहाँ पर पहले A one A two B one B two C one C two कर लेना, फिर इस तरह से लिख लेना। अब चेक करो क्या A one B one A one upon A two B one upon B two के इक्वल है। अगर इसको हम लोग काट दें तो ये वन बाई टू बन जाएगा, तो ये देखो ये भी वन बाई टू ये भी वन बाई टू, तो ये दोनों आपस में इक्वल हैं। मगर इसको देखो तो ये फोर बाई सेवन दिख रहा है, ये फोर बाई क्या दिख रहा है, सेवन दिख रहा है, और ये इन दोनों में से किसी के भी इक्वल नहीं है, ठीक है। तो ये बताओ कौन सी कंडीशन बनी, देखो अच्छा ऐसे समझो, A one upon A two जो है वो बराबर है किसके, B one upon B two के, ठीक है। A one upon A two किसके बराबर है, B one upon B two के, और यहाँ पर B one upon B two क्या C one upon C two के बराबर है, नहीं है, बिल्कुल नहीं है, तो नॉट इक्वल्स टू करेंगे और यहाँ लिखेंगे C one upon C two. अब इस कंडीशन को ध्यान से देखो और याद करो कि ये कौन सी कंडीशन होती है हमारी। ये बताओ कौन सी कंडीशन होती है कि A one upon A two equals to B one upon B two not equals to C one upon C two, ये कौन सी कंडीशन होती है। अभी देखो क्वेश्चन नंबर हमने फोर किया था, उस क्वेश्चन में क्या था, नो सोल्यूशन, और नो सोल्यूशन में ही हमारी ये कंडीशन होती है। तो लिख सकते हैं कि the system of linear equation has no solution, यहाँ लिख दिया हमने सीधा हैज़ नो, यहाँ कर दिया हमने सोल्यूशन, ठीक है, नो ही है यहाँ पर, ये हो गया नो, ये हो गया सोल्यूशन, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर। कितना सिंपल, कितने छोटे छोटे से हमारे आंसर। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है write the value of k। अब हमें क्या करना है, के की वैल्यू बतानी, for which the system of equation three x plus k y equals to zero, two x minus y equals to zero has a unique solution. देखो यहाँ पर हमारे पास दो इक्वेशन दे दी गई और यहाँ पर कहा गया है कि k की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, ठीक है, ये बहुत सिंपल है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें कंडीशन लगानी पड़ेगी कौन सी, यूनिक सोल्यूशन की। तो क्योंकि क्वेश्चन ने कहा हुआ है the system of equation this equals to this और this equals to this has a unique solution. तो देखो यहाँ पर यूनिक सोल्यूशन की कंडीशन क्या होती है उसको हम लोग पहले देखते हैं। अभी हमने नो सोल्यूशन, इन्फिनाइट सोल्यूशन तो पढ़ लिया है, अब यहाँ पर पढ़ेंगे यूनिक सोल्यूशन की कंडीशन। तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं कि हमारे पास ए वन और ए टू क्या है। अब देखो यहाँ पर A one upon A two, sir चलो सीधे ए वन ही कर देते हैं। ए वन हमारे पास क्या है, थ्री है, ठीक है। और यहाँ पर बी वन क्या दिख रहा है, बी वन हमें दिख रहा है के, और देखो सी वन दिख रहा है क्या, नहीं, सी वन जीरो तो लेने का कोई फ़ायदा नहीं। अब इसी तरह हमने ए टू कर दिया, ए टू हमारे पास टू है, ठीक है, और यहाँ पर हमारे पास बी टू ये हो जाएगा हमारे पास माइनस वन, क्लियर। अब यहाँ पर बात क्वेश्चन ने किसकी की है, यहाँ पर बात की है क्वेश्चन ने यूनिक सोल्यूशन की ना। तो यूनिक सोल्यूशन का हमारा कंडीशन क्या होता है, तो यहाँ पर लिखते हैं has a has a unique unique solution. देखो यूनिक सोल्यूशन की कंडीशन होती है A one upon A two, ठीक है, ये होती है not equals to B one upon B two, ठीक है। अब देखो यहाँ पर A one upon A two not equals to B one upon B two होती है हमारे पास। अब ए वन हमारे पास क्या है, थ्री है, और हमारे पास ए टू है हमारे पास टू, यहाँ कर दिया not equals to B one है क्या है हमारे पास, ये के है, और बी टू हमारे पास माइनस वन है। क्लियर इतनी बात। अब हमें क्या करना है, सिंपल सा, ये है माइनस का, है ना, डिवाइड में इधर भेज देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसके साथ मल्टीप्लाई में तो ये आ जाएगा minus three by two equals to K हो जाएगी, नॉट इक्वल्स टू के। मतलब ये हो रहा है, यहाँ पर क्वेश्चन ये बता रहा है, ये के हमें ये बता रहा है कि हम लोग के की वैल्यू माइनस थ्री बाई टू की जगह पे कुछ भी रख देंगे तो हमारा ये यूनिक सोल्यूशन हो जाएगा। अगर ये रखेंगे तो हमारा नहीं होगा, ठीक है। कोई भी हम लोग क्या करेंगे, रियल वैल्यू को रख देंगे इसको छोड़ के। तो बस यही हो गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स का हमारा सोल्यूशन। अब हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन को। क्वेश्चन सेवन कह रहा है the difference between two number is five and the difference between the square is sixty five, find the number. अब कह रहा है कि हमारे पास दो नंबर हैं, उन दो नंबर का आप डिफरेंस निकाल रहे हैं तो वो हमारे क्या मिल रहा है, फाइव मिल रहा है। और फिर कह रहा है अगर हम लोग उन्हीं दो नंबर का स्क्वायर का डिफरेंस निकालेंगे तो हमें मिलेगा सिक्सटी फाइव। फाइंड द, हमें क्या करना है, नंबर को फाइंड करना है। समझ गए क्वेश्चन कि हमारे पास दो नंबर हैं, उन दो नंबर का जो डिफरेंस किया, मतलब उन दोनों को आपस में हमने माइनस किया तो हमें फाइव मिला। फिर उन्हीं दो नंबर का स्क्वायर करके फिर हमने उसको माइनस किया तो हमें सिक्सटी फाइव मिला। अब कह रहा फाइंड करो वो नंबर को, अब हमें वो नंबर बताने हैं। तो जब भी इस तरह के क्वेश्चन आते हैं और जो चीज़ पूछी जाती है, नंबर पूछा जा रहा है, तो नंबर को हम लोग सबसे पहले लेट कर लेंगे, फिर हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब इसके सोल्यूशन पे आते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन ने क्या पूछा हुआ है, हमें नंबर पूछा गया है, और जो भी चीज़ पूछी जाती है उसको हम लोग लेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, लेट द नंबर, ठीक है। तो लेट किया हमने नंबर। अब देखो हमारा जो नंबर है, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, बी एक्स एंड वाई।
x and y. देखो दो नंबर किए गए, एक नंबर हमारा x हो गया, दूसरा नंबर हमारा y हो गया, ठीक है। हमने ये हमने नंबर को लेट कर लिया। अब क्वेश्चन ने क्या कहा है, तो according to question, question according to question. अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आएंगे तो क्वेश्चन कह रहा है कि इन्हीं दो नंबर का जब हमने डिफरेंस निकाला, डिफरेंस मतलब क्या हो रहा है, जब हमने माइनस करके निकाला, मतलब x माइनस वाई का डिफरेंस निकाला तो हमको मिल गया है फाइव। क्या मिल गया, फाइव मिल गया, ठीक है। और जब हमने इन्हीं दो नंबर का स्क्वायर कर दिया, ठीक है, स्क्वायर कर देंगे तो कितना आ जाता है, ओके, इसको हम लोग पहले सॉल्व कर लेते हैं। जैसे कि ये हो गया हमारे पास पहली इक्वेशन, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो x इक्वल्स टू हो जाएगा हमारे पास फाइव और ये माइनस का इधर आ जाएगा तो ये प्लस का हो जाएगा y। क्लियर हो गया। तो ये हमें x की वैल्यू मिल गई। अब इसके आगे क्वेश्चन ने क्या कहा था कि इन्हीं दो नंबर का जब हम लोग स्क्वायर कर देते हैं, स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा x square minus y square, फिर इनका जो डिफरेंस आ रहा है वो आ जाएगा हमारे पास सिक्सटी फाइव। ये कहा था क्वेश्चन के दूसरे वाले पार्ट में, ठीक है, समझ गए। तो ये दूसरी इक्वेशन हो गई, ये पहली इक्वेशन हो गई। अभी देखो पहली वाली इक्वेशन से हमने x की वैल्यू फाइंड की जो कि है x प्लस वाई। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको उठाएंगे और ये सेकंड वाली इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे यूजिंग द सब्स्टिट्यूशन मेथड। अब देखो यहाँ पर x की वैल्यू क्या हमने निकाली है, फाइव प्लस वाई कर दिया, और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, स्क्वायर है तो यहाँ पर होल स्क्वायर आ गया, माइनस है वाई स्क्वायर और यहाँ पर आ गया माइनस सिक्सटी फाइव। क्लियर इतनी बात। अब यहाँ पर देखो ये क्या दिखेगा, ये दिखेगा a प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला। किसका, a प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर प्लस होता है बी स्क्वायर प्लस होता है टू ए बी होता है, ये होता है फॉर्मूला, ठीक है। अब इसके अकॉर्डिंग हम लोग इसको बना देते हैं। तो ए हमारा क्या हो गया फाइव, मतलब फाइव का स्क्वायर होगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। बी स्क्वायर हमारा क्या हो जाएगा वाई का स्क्वायर, और यहाँ पर हो जाएगा plus two A B, two मतलब फाइव टू ज़ा टेन, और यहाँ पर हो जाएगा वाई। क्लियर। माइनस यहाँ पर वाई स्क्वायर है और यहाँ पर है हमारे पास सिक्सटी फाइव है। ये प्लस का वाई स्क्वायर है, ये माइनस का वाई स्क्वायर है, कैंसिल हो गया। ट्वेंटी फाइव यहाँ पर प्लस का, यहाँ चला जाएगा माइनस का, यहाँ बचेगा टेन वाई, और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास सिक्सटी फाइव, और यहाँ कर दिया माइनस, हमने कर दिया ट्वेंटी फाइव, तो हमें यहाँ पर कितना मिलेगा, यहाँ पर हमें मिल जाएगा फोर्टी, ठीक है। तो यहाँ पर कर दिया फोर्टी। अब यहाँ पर टेन हमारा देखो मल्टीप्लाई में इक्वल के इस साइड चला जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो फोर्टी बाई यहाँ पर आ गया हमारे पास टेन, कितना आ जाएगा हमारे पास, सिर्फ फोर हो जाएगा। तो यहाँ पर y की वैल्यू हमें कितनी मिल गई है, y की वैल्यू हमें यहाँ पर मिल गई है फोर। क्लियर इतनी बात। अब देखो y की वैल्यू जब हमें फोर मिल गई है तो हम लोग क्या करें कि x की वैल्यू निकाल लें। अब कहोगे x की वैल्यू कैसे आएगी, तो देखो ये जो y की वैल्यू है उठाओ और जो हमारे पास इक्वेशन फर्स्ट है ना, इस इक्वेशन में पुट कर दो तो हमें x की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे putting y equals to four in equation first. Clear है? अब देखो यहाँ पर हमारे पास है x और यहाँ पर है y की वैल्यू आई हमारे पास फोर, तो फोर कर दिया, इक्वल्स टू हो गया फाइव। अब यहाँ पर फोर प्लस का इधर चला जाएगा माइनस का हो जाएगा, तो फाइव प्लस फोर हो गया और ये आ गया हमारे पास नाइन। इसका मतलब क्या हो गया, x की वैल्यू जो है हमारे पास वो हो गई हमारी नाइन। क्लियर है? तो x की वैल्यू आ गई हमारे पास नाइन, y की वैल्यू हो गई फोर। हमने यही दो वैल्यू मतलब यही दो नंबर लेट किए थे। देखो हमने क्या लेट किया, let the number be x and y, ये दो नंबर लेट किए थे और ये दो नंबर हमारे क्या हो गए, फोर और नाइन हो गए, और यही हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन का हमारा आंसर। ठीक है, समझ में आ गया? अगर समझ में आ गया तो कमेंट करके ज़रूर बताया करो। अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर देखो एट है, बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है। इस तरह के क्वेश्चन हम लोगों ने पिछली एक्सरसाइज में लगाए हुए हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि the cost of five pens and eight pencil is this, मतलब पाँच पेन और आठ पेंसिल की जो कॉस्ट है टोटल वो एक सौ बीस रुपये है। ठीक है, और आगे कह रहा है while the cost of eight pens and five pencil is this, मतलब आठ पेन और पाँच पेंसिल मिले हैं वन एट्टी फाइव के, ये कॉस्ट है उसकी। आगे कह रहा है find the cost of one pen and that of one pencil, मतलब एक पेन और एक पेंसिल की हमें कॉस्ट बतानी है। बहुत सिंपल है, ये जो हमें दिया गया ना इसकी हेल्प से हम लोग पहले इक्वेशन निकालेंगे, फिर वन और वन पेन और वन पेंसिल की कॉस्ट फाइंड करेंगे। अभी देखो जो क्वेश्चन नंबर हम लोगों ने सेवन किया है, ठीक है, उसमें हमने बताया था कि जो भी चीज़ पूछी जा रही है उसको हम लोग क्या करते हैं, लेट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, लेट करेंगे क्या, पेन की कॉस्ट, एक पेन की कॉस्ट और एक पेंसिल की कॉस्ट। तो देखो कैसे करेंगे, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले लेट करते हैं। ठीक है, तो हमने यहाँ पर लेट किया, let each each pen and pencil, ठीक है, सीधे पेन की ही हम लोग कर देते हैं, पहले पेन का अलग लेट कर लेते हैं और पेंसिल की अलग। ठीक है, पेन कॉस्ट कर देते हैं। जो देखो पेन की जो कॉस्ट है उसे हमने मान लिया है एक्स रुपीस, ठीक है, एक्स रुपीस। और इसी तरह हमने लेट करिए, लेट ईच कॉस्ट किसकी लेट करनी है अब हमें, पेंसिल की, तो यहाँ कर दिया पेंसिल। अब पेंसिल की जो कॉस्ट है उसको हमने लेट कर लिया है वाई रुपीस। क्लियर इतनी बात, ये एक्स है, ये हमारे पास वाई है। अब क्वेश्चन जो जैसे जैसे कहेगा वैसे वैसे हम लोग इक्वेशन बनाते हैं। तो देखो यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है the cost of five pen, five pen है ना, तो फाइव पेन की कॉस्ट क्या हो गई, फाइव इंटू एक्स, ये हो गई, ठीक है। और कह रहा है कि एट पेंसिल प्लस हो जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर होगा एट पेंसिल इक्वल्स टू क्या हो रहा है यहाँ पर वन ट्वेंटी। अभी इसको हम समझाते हैं कैसे हो रहा है। देखो यहाँ पर क्वेश्चन ने कहा है पाँच पेन और आठ पेंसिल की जो टोटल कॉस्ट है वो 120 है। टोटल कॉस्ट का मतलब हो रहा है कि इन दोनों की कॉस्ट को प्लस किया जा रहा है। अब कॉस्ट निकलेगी कैसे, पहली बात तो ये जितनी भी नंबर ऑफ पेन है उसका मल्टीप्लाई हमने किससे किया, कॉस्ट से। हमने कॉस्ट को क्या लेट किया है, एक्स कर दिया। जितनी पेंसिल है उसका मल्टीप्लाई वाई से करेंगे, नंबर ऑफ पेंसिल का मल्टीप्लाई वाई से करेंगे। वाई हमारा क्या है, पेन की एक पेंसिल की कॉस्ट है, ठीक है। इनको जब ऐड करेंगे तो टोटल नंबर ऑफ हमें रुपीस मिल जाएगा। ये तो हो गई हमारी पहली इक्वेशन। अब इसी तरह दूसरे में आ जाओ। दूसरे में क्वेश्चन ने क्या कहा है, दूसरे में क्वेश्चन कहा है द कॉस्ट ऑफ एट पेन्स, आठ पेन है यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर एट एक्स कर दिया। और यहाँ पर क्वेश्चन ने कहा हुआ है आगे फाइव पेंसिल है, तो यहाँ पर कर दिया फाइव वाई, और इसकी जो टोटल कॉस्ट है वन फिफ्टी थ्री रुपीज़ है। क्लियर है। और ये हो गई हमारे पास दूसरी इक्वेशन। समझ गया इतनी बात। ये पहली इक्वेशन है और ये हमारी दूसरी इक्वेशन है। अब देखो यहाँ पर हमें करना क्या है और कैसे करना है, इसको हम लोग समझते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर जो हमारे पास दो इक्वेशन है, इन दोनों इक्वेशन को सबसे पहले हम लोग ऐड कर लेते हैं। तो जब हम लोग ऐड करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, तो ऐड करेंगे तो हमें यहाँ पर मिल जाएगा, एडिंग करते हैं, एडिंग यहाँ पर हम, या फिर देखो ऐड करके निकाल सकते हो, या फिर एक काम करो कि यहाँ पर इन दोनों में से किसी भी एक को एक जैसा कर दो। एक जैसा करोगे तो थोड़ा सा बड़ा प्रोसेस हो जाएगा, ऐड कर देंगे तो ईजिली हमारा सॉल्व हो जाएगा। देखो कैसे, यहाँ पर हम करने जा रहे हैं एडिंग किसको, पहली वाली इक्वेशन को और दूसरी वाली इक्वेशन को ऐड करने जा रहे हैं। पहली जो इक्वेशन है इन दोनों को ऐड करोगे तो फाइव और एट कितना हो जाएगा भैया, थर्टीन एक्स हो जाएगा, तो यहाँ लिख दिया थर्टीन एक्स। और फिर से फाइव एट करोगे तो ये थर्टीन वाई हो जाएगा। इन दोनों को ऐड करोगे तो ये हो जाएगा टू सेवन थ्री हो जाएगा, ठीक है। और ये हो जाएगा हमारे पास, देखो ये थर्टीन ये थर्टीन, मतलब ये थर्टीन से डिवाइड हो सकता है, ये भी थर्टीन से डिवाइड हो सकता है और ये भी हमारा थर्टीन से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। थर्टीन से जाएगा तो कितने टाइम चला जाएगा ये, ये हमारा चला जाएगा थर्टीन वन जा थर्टीन थ्री आ रहा है, तो ये चला जाएगा ट्वेंटी वन टाइम, ठीक है। तो देखो यहाँ पर हम करने जा रहे हैं डिवाइड, डिवाइडेड बाई थर्टीन। अब क्यों कर रहे हैं इसका भी रीज़न है, अभी बताते हैं। यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास x, यहाँ पर आ जाएगा y और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी वन, ठीक है। तो ये हो जाएगी हमारे पास तीसरी इक्वेशन। अब समझो यहाँ पर हमारे पास जो पहली दूसरी इक्वेशन है इसको हमने ऐड किया, ऐड करने के बाद हमारे पास जो आया उसको हमने देखा कि ये हम थर्टीन से डिवाइड करने जा रहे हैं, मतलब हम लोग डिवाइड कर सकते हैं क्योंकि तीनों हमारे थर्टीन से डिविजिबल हैं। तो हमने देखा और हमने देखते ही थर्टीन से डिवाइड किया तो हमें मिल गया ये। अब ये जो मिला है ये हो जाएगी हमारी तीसरी इक्वेशन, ठीक है। अब जैसे हमने इसको ऐड किया था ना वैसे इसको हम लोग सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो देखो यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करने में क्या आता है, यहाँ पर लिखते हैं सब्ट्रैक्ट फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन। तो first equation from सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। अब देखो जो पहली हमारे पास इसमें इक्वेशन है वो फाइव एक्स प्लस है एट वाई है, इसको इसमें हम लोग सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें कितना मिल जाएगा, यहाँ पर मिल जाएगा हमें थ्री एक्स, ठीक है। और इसको हम लोग सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस हमें मिल जाएगा थ्री वाई, और यहाँ पर इसको करेंगे तो हमें मिल जाएगा यहाँ पर थर्टी थ्री। अब ध्यान से देखो ये हमारा थ्री से डिविजिबल है, तीनों थ्री से जा सकते हैं, तो हम यहाँ पर लिखेंगे डिवाइडेड बाई डिवाइडेड बाई थ्री, ठीक है, थ्री से कर दिया। अब ये हो जाएगा हमारे पास x, ये हो जाएगा हमारे पास y और यहाँ पर हो जाएगा इलेवन। और ये क्या आ गई हमारे पास, ये आ गई हमारे पास चौथी इक्वेशन, ठीक है, फोर्थ इक्वेशन। अब तीसरी और चौथी इक्वेशन से हम लोग क्या करने वाले हैं, देखो ये जो तीसरी और चौथी हमारे पास इक्वेशन आई है इन दोनों को हम लोग ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हम करने जा रहे हैं ऐड। अब इससे क्या होगा, ध्यान से देखना, यहाँ लिखा हमने एडिंग इक्वेशन फर्स्ट नहीं इक्वेशन थर्ड एंड फोर्थ। अब देखो यहाँ पर जो तीसरी इक्वेशन है वो हमारे पास है x, ये हो गई प्लस, ये हो गई y इक्वल्स टू हो गई हमारे पास ट्वेंटी वन, और ये जो तो चौथी है वो हो जाएगी x माइनस वाई, ये हो जाएगी हमारे पास इलेवन, ठीक है। इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो y से y हमारा कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टू एक्स, और इसको करेंगे सॉल्व तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास थर्टी टू। ये टू से डिविजिबल है, कितने टाइम चला जाएगा, x से करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास सिक्सटीन टाइम। अब देखो x की वैल्यू हमको मिल गई ना, कितना ईजिली हमें ये x की वैल्यू मिल गई। अब जैसे ही हमने x की वैल्यू निकाली है तो इसमें से इन दोनों किसी में भी एक इक्वेशन में x की वैल्यू पुट कर देंगे तो हमें y की वैल्यू मिल जाएगी। देखो कैसे करेंगे, यहाँ पर एक पेज ले लेते हैं कोई भी, ये वाला, ठीक है। तो देखो यहाँ पर हम पुट करने जा रहे हैं यहाँ पर x की वैल्यू किस इक्वेशन में, फर्स्ट इक्वेशन में, ठीक है। तो यहाँ पर करते हैं, यहाँ पर लिखा हमने पुटिंग, यहाँ कर दिया putting the value of value of x equals to sixteen in, okay, ये हमारी इक्वेशन कौन सी थी, तीसरी थी, ये चौथी थी। हम क्या कर देते हैं यहाँ पर तीसरे में कर देते हैं, ठीक है, इन थर्ड इक्वेशन। यहाँ पर है हमारे पास x, ठीक है, ये देखो दिख रहा है, अरे ये देखो ये हमारे पास है x, ठीक है, यही वाली थी हमारे पास। ये जो हमारी तीसरी इक्वेशन है x, x की जगह पे हमें सिक्सटीन करना है, सिक्सटीन कर दिया, और फिर यहाँ पर है प्लस वाई, प्लस वाई कर दिया, इक्वल्स टू हमने कर दिया ट्वेंटी वन। सिक्सटीन हमारा प्लस का इक्वल के इस साइड आ जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा, ट्वेंटी वन माइनस क्या हो जाएगा सिक्सटीन, और इनको हम लोग माइनस करेंगे फोर है ये फाइव आ जाएगी। तो y की वैल्यू हमें कितनी मिल गई, यहाँ पर मिल गई फाइव, ठीक है। तो y इक्वल्स टू हमें मिल गया फाइव और x इक्वल्स टू हमने फाइंड कर लिया सिक्सटीन। और देखो हमने क्या लेट किया था, हमने लेट किया था शुरुआत में लेट ईच पेन कॉस्ट, जो कि था x, मतलब x जो था वो हमारे एक पेन की कॉस्ट थी, जो कि हमने यहाँ पर अभी लेट कर ली 16, मतलब सोलह रुपये का एक पेन हमें यहाँ पर पड़ा, बहुत महंगा पेन था। और यहाँ पर जो हमारे पास y पेन है, मतलब पेंसिल, उसकी जो कॉस्ट थी y रुपीज़ थी, तो y हमें पड़ी है पाँच रुपये, पाँच रुपये की पेंसिल हो गई एक और सोलह रुपये का पेन हो गया एक, और यही हो गया क्वेश्चन नंबर एट का हमारा आंसर। ठीक है, क्वेश्चन एट कंप्लीट। इसी तरह हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन को। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है the sum of two numbers is eighty, the larger number exceed four times the smaller one by five, find the number. अब हमें क्या करना है, नंबर को यहाँ पर फाइंड करना है। दो नंबर है, दो नंबर का हमारा सम 80 दे दिया है, अब वो दो नंबर क्या है वो हमें बताना है। ठीक है, तो बहुत इजी है, बस हमें इक्वेशन बनानी है, जैसा जैसा क्वेश्चन कहेगा बस वैसा कर देंगे तो हमारी इक्वेशन बन जाएगी और फिर हम लोग इसे सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो चलो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, नंबर को लेट कर लेंगे। कौन से नंबर को, जो भी नंबर क्वेश्चन ने हमसे पूछे। ठीक है, तो देखो यहाँ पर कैसे करेंगे उसको हम लोग समझते हैं। तो यहाँ पर जो नंबर है वो तो पता नहीं है, तो लेट करो भैया सबसे पहले। तो यहाँ पर किया हमने लेट द नंबर, नंबर हमने लेट कर दिया बी एक्स एंड वाई, एक एक्स हो जाएगा दूसरा हो जाएगा वाई, इन दोनों को हमें क्या करना है, लेट करना है। ठीक है, अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आते हैं, अकॉर्डिंग यहाँ पर कर देंगे टू, ये हो जाएगा हमारे पास क्वेश्चन। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आएंगे तो क्वेश्चन ने क्या कहा है कि दो नंबर का हमारा दो नंबर है, उन दो नंबर का जब हमने सम किया हुआ है तो वो हमें मिल रहा है कितना, 80 मिल रहा है। दो नंबर हमने क्या लेट किया, एक्स और वाई, इनका जो सम किया तो हमें क्या मिल गया, 80 मिल गया। ठीक है, अब क्वेश्चन ने क्या कहा है, अभी इसको हम लोग ऐसे ही रखते हैं। क्वेश्चन ने क्या कहा हुआ है, क्वेश्चन ने कहा है कि हमारे पास the larger number exceed four time the smaller. ठीक है, तो यहाँ कर देंगे एक्स, एक्सीड का मतलब होता है माइनस फोर टाइम हो रहा है, तो यहाँ पर वाई कर देंगे, इक्वल्स टू हो जाएगा हमारे पास फाइव, ये हो जाएगी हमारे पास दूसरी इक्वेशन। ठीक, क्लियर हो गया, इतनी बात समझ में आ गया। अब आगे देखो, अब हमें क्या करना है, इन दोनों को सिंपल सा सब्ट्रैक्ट कर देना। तो यहाँ पर करते हैं सब्ट्रैक्टिंग, सब्ट्रैक्टिंग किसे करना भैया, फर्स्ट फ्रॉम सेकंड। ठीक है, अब देखो इसको जब हम लोग सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, तो हमको यहाँ पर मिलेगा फाइव वाई। ठीक है, क्या मिलेगा, फाइव वाई, और यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, सेवेंटी फाइव। देखो कैसे, यहाँ पर इसे सब्ट्रैक्ट कर दो, देखो ये प्लस का यहाँ माइनस, ये प्लस है यहाँ पर, ओके ये माइनस है यहाँ पर प्लस, और यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर माइनस, प्लस प्लस क्या होगा, प्लस हो जाएगा, प्लस ये माइनस क्या होगा, कैंसिल हो गया। ठीक है, 85 में 5 जाएगा तो कितना आ जाएगा हमारे पास, 75 आ जाएगा। इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखो 5 से ये कैंसिल हो सकता है, तो यहाँ कर दिया फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो y की वैल्यू हमें कितनी मिल गई, 15 मिल गई।
अब जैसे ही हमने y की वैल्यू निकाल ली है तो क्या करो, किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर दो, चाहो तो पहले इक्वेशन में पुट कर दो या फिर आप दूसरी इक्वेशन में पुट कर दोगे, आंसर सेम ही मिलेगा। तो यहाँ पर क्या करने वाले, सब्सटीट्यूट करेंगे। सब्सटीट्यूटिंग किसमें करना है भैया, ओके किसमें करते हैं, फर्स्ट इक्वेशन में, ठीक है। कि क्या करना हमें, y इक्वल्स टू फिफ्टीन करते हैं, ठीक है। मतलब y इक्वल्स टू फिफ्टीन मतलब y की वैल्यू फिफ्टीन पुट करने जा रहे हैं हम लोग पहले इक्वेशन में। तो ये हो जाएगा x प्लस हो जाएगा यहाँ पर फिफ्टीन और यहाँ हो जाएगा हमारे पास एट्टी, और यहाँ कर दिया हमने एट्टी और यहाँ कर दिया माइनस फिफ्टीन, और यहाँ पर हमारे पास x की वैल्यू जो है वो आ जाएगी कितनी, ये हो जाएगी हमारे पास सिक्सटी फाइव। तो ये हो गई x और ये हो गया हमारे पास y और यही हो गया हमारे पास क्वेश्चन का सोल्यूशन, ठीक है। दो नंबर हमें फाइंड करने थे, दोनों नंबर हमने फाइंड कर लिए, y हमारा फिफ्टीन आ गया, x हमें मिल गया सिक्सटी फाइव और यही हो गया आंसर, तो नाइन हो गया हमारे पास। अब इसी तरह हम लोग सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है a number consist of two digit whose sum is ten. कह रहा है कोई भी दो डिजिट वाला हमारे पास एक नंबर है, कौन सा नंबर है पता नहीं है हमें, उसकी जो दो डिजिट है उन दोनों डिजिट को हमने ऐड किया तो ऐड करने में हमें टेन मिल गया है। तो क्वेश्चन कह रहा है if eighteen is subtracted from the number. अब कह रहा है क्वेश्चन की जो एटीन है ना वो इसमें सब्ट्रैक्ट हो रहा है, किसमें सब्ट्रैक्ट हो रहा है, वो दो डिजिट वाले नंबर में, तो हमें मिल क्या रहा है, तो इस डिजिट आर रिवर्स, तो उसकी जो डिजिट्स है ना वो रिवर्स हो रही। फाइंड द नंबर. अभी ये नहीं समझ में आया तो अभी जैसे हम लोग करेंगे ना इक्वेशन बनाएंगे तो सब समझ में आ जाएगा। तो देखो यहाँ पर आते हैं हम लोग इसके सोल्यूशन पे। तो यहाँ पर सबसे पहले दो डिजिट वाले नंबर की बात की गई है क्वेश्चन में, तो दो डिजिट वाला जो नंबर है उसका कुछ अता पता है नहीं है ना। जिस चीज़ के बारे में बात की जाती है और पूछी जाती है और वो चीज़ हमें पता नहीं होती है, जाहिर सी बात है भैया जब पता नहीं है तभी तो पूछी जा रही है, तो उसको हम लोग लेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग लेट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, तो हमने यहाँ पर कर दिया लेट। लेट करने वाले हैं let the two digit number, two digit two digit number, number हमने लेट कर दिया बी, यहाँ कर दिया हमने एक्स वाई, ठीक है। दो डिजिट का नंबर कुछ भी हो सकता है, टेन हो सकता है, इलेवन हो सकता है, ट्वेंटी टू हो सकता है, थर्टी सिक्स हो सकता है, नाइन्टी नाइन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो हमने एक्स और वाई को लेट कर लिया। तो ध्यान से समझना, तो हमारा जो नंबर है यहाँ लिखा the given number, the given number, जो गिवन नंबर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे पास टेन एक्स, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा हमारे पास वाई। क्लियर इतनी बात। अब यहाँ पर टेन एक्स प्लस वाई ये कैसे हो रहा है ये समझने वाली बात है। दो नंबर हमने ले लिए, टू टू ले लिया, हमने ले लिया रैंडमली कोई भी नंबर हमने उठा लिया ट्वेंटी टू। अब देखो ये ट्वेंटी टू है ना हमारा किस प्लेस में, ये हमारा यूनिट प्लेस में, और ये वाला जो टू है ये हमारा किस प्लेस में है, ये हमारा टेंथ प्लेस में। तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं ten into sorry two into ten plus two.
इसको जब सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी प्लस टू, ये आ जाएगा ट्वेंटी टू, समझ गए ना। इसको हमने इस तरह लिखा, तो ये x जो है वो हमारा है टेंथ प्लेस में, टेन एक्स कर दिया, y हमारा यूनिट प्लेस में है तो y कर दिया, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास नंबर। अब क्वेश्चन ने कहा है कि जो हमारे पास नंबर है उन नंबर का जब हमने सम किया तो x प्लस वाई किया तो हमको कितना मिल गया है, टेन मिल गया, यहाँ पर हमने टेन कर दिया, ठीक है, पहली इक्वेशन। अब क्वेश्चन ने क्या कहा है कि भैया जो हमारे पास सम जो नंबर है उस नंबर में हमने 18 को सब्ट्रैक्ट किया हुआ है। नंबर हमारे पास क्या है, ये है टेन एक्स, ठीक है, ये है प्लस वाई। जब इसमें हमने 18 को सब्ट्रैक्ट कर दिया तो हमारे जो नंबर हो गए वो हमारे रिवर्स हो गए, तो यहाँ पर हो जाएगा टेन वाई, यहाँ पर हो जाएगा प्लस एक्स। ये बात समझ में आ गई। रिवर्स का मतलब हो रहा है कि जब हमने इसमें, इसमें दिख रहा है, इसमें 18 को माइनस कर दिया तो हमें क्या मिलेगा, तो इसका जो रिवर्स मिल रहा है हमें, यही क्वेश्चन ने कहा है। अब इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं इजीली। यहाँ पर हमारे पास टेन एक्स है, बिल्कुल है, यहाँ पर लिखा हमने टेन एक्स, और यहाँ पर हमारे पास है एक्स, ये इधर आ जाएगा तो माइनस एक्स हो जाएगा। यहाँ पर वाई है, वाई लिखा, ये हमारा टेन वाई है, यहाँ आ जाएगा तो माइनस टेन वाई हो जाएगा, और यहाँ पर एटीन माइनस का इधर आ जाएगा तो प्लस का एटीन हो जाएगा। कोई डाउट, कोई भी डाउट हो कमेंट करके तुरंत पूछ लेना। इन दोनों को सॉल्व करो तो minus nine, sorry nine x आएगा और यहाँ पर माइनस नाइन वाई आ जाएगा इक्वल्स टू एटीन। देखो इन दोनों में से हम लोग नाइन कॉमन ले सकते हैं, ले लिया, यहाँ पर आ गया एक्स माइनस वाई और यहाँ पर आ गया हमारे पास एटीन, नाइन टू ज़ा हो जाता है एटीन, क्लियर है। अब यहाँ पर हम लिख सकते हैं x minus y equals to two, और ये हो गई हमारी दूसरी इक्वेशन। क्या हो गई ये हमारी दूसरी इक्वेशन। पहली इक्वेशन क्या थी हमारे पास, पहली इक्वेशन ये थी, ठीक है। दूसरी इक्वेशन क्या है हमारे पास, दूसरी इक्वेशन हमारे पास ये है। अब क्या करना है कि इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर देना, तो लो भैया कर दिया ऐड, तो यहाँ लिखा एडिंग फर्स्ट एंड सेकेंड, पहली और दूसरी वाली को हमने कर दिया है ऐड। तो यहाँ पर लिख दिया हमने x plus y equals to ten और दूसरी हमारे पास x minus y equals to कर दिया हमने टू। इसको ऐड किया, देखो ये प्लस का ये माइनस का कैंसिल, ये एक्स एक्स ये हो जाएगा टू एक्स और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो x इक्वल्स टू हो जाएगा हमारे पास सिक्स। x की वैल्यू हमें सिक्स मिल गई है। अब हमें y की वैल्यू चाहिए। Y वैल्यू कैसे निकालोगे, किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर दो, चाहो तो आप पहले में पुट कर दो या फिर दूसरे में कर दो, ठीक है, तो आपको y की वैल्यू मिल जाएगी। देखो हम पुट करने जा रहे हैं इसमें पहली वाली इक्वेशन में, तो यहाँ पे लिखा हमने सब्सटीट्यूट X equals to six in equation first, ठीक है। पहली इक्वेशन है हमारे पास x प्लस वाई, तो x हमें सिक्स कर दिया, प्लस कर दिया हमने y इक्वल्स टू हो गया हमारे पास टेन, ये प्लस का इधर चला जाएगा माइनस का, y इक्वल्स टू हमारे पास टेन माइनस सिक्स जो कि आ जाएगा हमारे पास फोर। तो y की वैल्यू हमें यहाँ पर क्या मिल जाएगी, y की वैल्यू हमको यहाँ पर मिलेगी फोर, ठीक है। X हमें सिक्स मिला और y हमको यहाँ पर मिल गया है फोर, क्लियर इतनी बात। X सिक्स मिल गया, y हमें फोर मिल गया। और देखो यहाँ पर हमने लेट क्या किया था, two digit number x y, तो x हमें क्या मिला है यहाँ पर सिक्स मिला, y मिला फोर, तो यहाँ पर हो गया हमारे पास सिक्सटी फोर। वो जो दो डिजिट वाला नंबर था वो हमारा नंबर था सिक्सटी फोर, और यही हो गया हमारे पास इस क्वेश्चन का हमारा आंसर, ठीक है। चाहो तो यहाँ पर कहीं पर लिख दो, कहाँ पर जगह नहीं बची है कहीं भी, ऐसे देखो यहाँ पर जैसे ना टू डिजिट नंबर लिख देना और यहाँ पर इक्वल टू लिख देना सिक्सटी फोर, बस यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का हमारा सोल्यूशन। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, इसके आगे के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इस वीडियो में फिफ्टी लाइक आने के बाद नेक्स्ट वीडियो हम अपलोड कर देंगे। टाटा बाय बाय, अपना ध्यान रखना।